play store में you have to set up purchase verification problem को कैसे ठीक करें। You have setup of verification purchase problem on play store. Play store open नहीं हो रहा है, आपको अपने गूगल play store में गाइस कुछ सेटिंग को सेटअप करना है, जिसके बाद में आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब इसका मतलब क्या है, आइए वो चीज़ जानते हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे इसका मतलब क्या है और इसे कैसे ठीक करना है, वो चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक करने के लिए आपको यहाँ पे बोला गया है यूज पासवर्ड और दूसरे नंबर पे दिया गया है यूज बायोमेट्रिक। तो एक्चुअली में क्या होता है, आप लोग यहाँ से कट मारने के बाद में भी play store को ओपन करते हो फिर भी सेम प्रॉब्लम आ रही है। करना ये है फ्रेंड, आपको दोस्तों यहाँ पे यूज बायोमेट्रिक्स वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। एक बार क्लिक करने के बाद में सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। ओके, अब यहाँ पे लिखा हुआ है setup biometrics on your devices. तो यहाँ पे अब ये बताया गया है ऐड फिंगरप्रिंट और face in setting on your device to continue. तो आपको सिंपली क्या करना है, गो टू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसे गो टू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। आपकी गाइस यहाँ पे मोबाइल फ़ोन की सेटिंग ओपन हो जाएगी। टोटल मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूँ, सेम आपको दोनों ट्रिक को फॉलो करना है एंड आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। आपका गूगल play store है पहले जैसे यूज़ कर पाओगे। ओके, तो आपको क्या करना है, आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे एक बार क्लिक करना है। वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है set security screen lock first. अब एक्चुअली में क्या है, हो सकता है आप लोग पहले से ही मोबाइल फ़ोन में स्क्रीन लॉक डाल रखे हो या फिर नहीं डाल रखे हो। तो दोस्तों आपको अगर आप लोग डाल रखे होगे तो आपको कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, मोबाइल फ़ोन का पासवर्ड या फिर फेस आईडी वगैरह यूज़ करने का ऑप्शन आएगा, उसे सिलेक्ट करना है, कंटिन्यू करना है। बाद में आपको ऐसे यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आपको एक पासवर्ड को मतलब क्रिएट कर लेना है। यहाँ पे बोला गया है पिन पासवर्ड डालना है या पिन डालना है या फिर पासवर्ड डालना है, पैटर्न डालना है, जो भी डालना चाहते हो उसे डालना है। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम लोग डाल देते हैं। बाद में फ्रेंड आपको फिंगरप्रिंट को आपको ऐड करना है। फिंगरप्रिंट ऐड करने के बाद में कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। फ्रेंड आपको क्या करना है, यहाँ पे बायोमेट्रिक आइस एडिटिंग वाले ऑप्शन मतलब एडिट वाले ऑप्शन, आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। आप फ्रेंड गाइस जैसे आप लोग कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। आपका गूगल play store एकदम वर्क करना स्टार्ट कर देगा। अब सेकंड ट्रिक क्या होने वाली है, आइए वो चीज़ जानते हैं। आपको फ्रेंड क्या करना है, आपको play store को प्रेस करना है, ऐप इन्फॉर्मेशन में आना है। फ्रेंड ऐप इन्फॉर्मेशन में आने के बाद में आपको गूगल play store का फोर्स स्टॉप करना है एक बार। देन आपको स्टोरेज पे आना है, क्लियर कैच करना है।
अब जैसे फ्रेंड क्लियर कैच करते हो, क्लियर ऑल डेटा भी करना है। गूगल play store का clear all data clear cache करने के बाद में थ्री डॉट पे क्लिक करना है, अपडेट टू इंस्टॉल कर देना है। इस चीज़ पे क्लिक करना। अब यहाँ से आपका काम है एकदम कंफर्म हंड्रेड परसेंट वाला हो जाएगा। अब सबसे पहले गाइस आपका सारी प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगी। play store को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में देख सकते हो फुल्ली तरीके से आपका play store वर्क करेगा। अब अब फ्रेंड गाइस यहाँ पे इसका मतलब क्या है, आइए वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। अब यहाँ पे जो आपको लिख के आता है you have setup purchase verification, इसका मतलब ये है आप लोग एक सिक्योरिटी सेटिंग होने वाले, सिक्योरिटी अपडेट होने वाले। इसमें क्या होता है कि आपका कोई भी व्यक्ति फ़ोन लेके play store से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर देता है, आपको पता ही नहीं चलता है। तो play store की तरफ से क्या अपडेट आया है, आपके बिना परमिशन के कोई भी व्यक्ति है, कोई भी एप्लीकेशन है इंस्टॉल नहीं कर पाएगा और ना ही डाउनलोड कर पाएगा। डाउनलोड करने के टाइम पे उसे पासवर्ड डालना पड़ेगा, फिंगरप्रिंट लगाना पड़ेगा। ये है इसका मतलब purchase verification. ओके, आप लोग मेरी बात को अच्छे से समझ गए होंगे। सो बाकी यहाँ पे जो मैंने फर्स्ट तरीका बताया वो ये बताया इसे कैसे सेटअप करना है, तो उसे सेटअप कर लेना है। ओके, एंड एंजॉय करना है। आपकी फ्रंट प्रॉब्लम 100% फिक्स आउट हो जाएगी और आप लोग एंजॉय कर पाओगे और यूज़ कर पाओगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करने के बाद में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।